My dear friends, अब हमारे पास अपॉर्चुनिटी है एडवांस अकाउंट की कि कैसे अपना ग्रुप टू पूरा मैनेज किया जाए विथ our exemption. दोस्तों पास तो होना ही है, लेकिन इस बार पेरेंट्स के प्राउड के साथ पास होना है, उनकी स्माइल के साथ पास होना है। और इस बार सिर्फ एग्जाम इसलिए नहीं देना आपको कि आपको सिर्फ पास होना है, आपको एग्ज़ाम इसलिए देना है कि पेरेंट्स के प्राउड की बात है। और इस बार मम्मी को सैल्यूट फील कराना है यार, कि हर कोई अपनी सोसाइटी में जहाँ भी आप रहते हैं उनको सैल्यूट दे के हाँ रे कैसा बच्चा है तुम्हारा, सीए एग्जाम क्लियर किया, ग्रुप टू एग्जाम क्लियर किया, नाउ ये सीए फाइनलिस्ट। तो ये वाला रुतबा मुझे आपका इस बार चाहिए। पेपर के बारे में अगर आप मेरे से जानना चाहें कि भैया ग्रुप टू का पेपर कैसा आने वाला है, तो लिटरली I will say कि ग्रुप टू का जो एडवांस अकाउंट का पेपर है, सबसे पहले ये पेपर ईजी आएगा लेकिन थोड़ा लेंथी होगा। मैं पहले ही कम्युनिकेट कर रहा हूँ, थोड़ा लेंथी होगा। कैसे अटैम्प्ट करना है, क्या अटैम्प्ट करना है, मैं सब कुछ बताने जा रहा हूँ, ध्यान से लेना। लेट सपोज अभी आप पढ़ने बैठेंगे, मैं मान लेता हूँ शाम को सात बजे से आप पढ़ने बैठ जाएंगे, ठीक है, सेवन पी एम से आप पढ़ने बैठने वाले हैं। तो क्या क्या पढ़ना है सबसे पहले, सबसे पहले ए एस हम करने वाले हैं। ए एस की तैयारी सबसे पहले चाहिए। A S four and five one hour के टॉपिक है, कंप्लीट कर लोगे आप। और उसके बाद ए एस सेवन नाइन ये आपके वन आवर का टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद आ, आपका सेवन एटीन एंड नाइनटीन ये आपका वन आवर का टॉपिक है। Then twenty, twenty two, twenty four and twenty six ये अराउंड टू आवर लेगा। तो कहीं ना कहीं आज शाम को, मतलब मान के चलिए आपका आज टाइम जो लगने वाला है ये आपका लगेगा सेवन पी एम, हो सकता है ग्यारह बजे या बारह बजे, but I don't care, I need कि आप ये पूरा फिनिश करें। कितना आपको पढ़ना होगा, अराउंड वन सेवेंटी सेवन से यानी वन एटी मान लीजिए स्टार्ट है, और टू थर्टी टू मान लीजिए टू थर्टी पे फिनिश है। तो अराउंड आपका जो टारगेट है फिफ्टी पेजेस का टारगेट है। इस फिफ्टी पेजेस में आपके ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स जो है वो सिक्योर होने वाले हैं, जिसमें अभी अमलगमेशन रुक जाओ, मैं बताऊंगा कब करना है, ठीक है। बाकी सारे टॉपिक आपको करने हैं। प्लस इसके साथ मजुलिस जो है वो आप तो करेंगे ही करेंगे, प्लस आरटीपी और एमटीपी भी करेंगे। अब एक दो बच्चे जो पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं, भैया वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेना प्लीज़, बहुत मेहनत लगती है इसके अंदर, बहुत एफर्ट लगते हैं। और लिटरली जितनी मेहनत आप करते हो उतनी मेहनत मैं भी करता हूँ दिन रात, तब जाके ये मजुलिस क्रिएट होती है। और लिटरली जिन लोगों को नहीं पता मजुलिस क्या है, मजुलिस आप ऐसे समझो कि स्टडी मैट और पास ईयर के वो क्वेश्चन है जिसमें मैक्सिमम एडजस्टमेंट है। जैसे बोलते हैं सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दो जो एग्जाम में आ सकते हैं, तो ये वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में आएंगे। लेकिन ये डिक्टो कई बार होते भी हैं सेम, कई बार नहीं भी होते, लेकिन हाँ एडजस्टमेंट जो है, जैसे पाँच क्वेश्चन में हमने साठ एडजस्टमेंट कर ली, आईसीए ने बारह एडजस्टमेंट उठा के एक क्वेश्चन बना दिया लाइक this. But आपकी मैक्सिमम एडजस्टमेंट इसमें कवर हो जाएगी, कम टाइम के अंदर मैक्सिमम जितने भी क्वेश्चन कवर हुए हैं वो सारे कवर हो जाएंगे, ठीक है। ये मैं do list R T P M T P करना है। अब जब आप अर्ली मॉर्निंग उठने वाले हैं, ठीक है, तो अर्ली मॉर्निंग उठने के बाद सबसे पहला टॉपिक, मान लीजिए आप बारह बजे सोए हैं, ठीक है, तो आठ बजे से स्टडी अपनी कंटिन्यू कर देंगे एट ए एम से, ये मैं मान के चल रहा हूँ। तो देखो आपको बायबैक का टॉपिक सबसे पहले उठाना है, उसके बाद आप एन बी एफ सी का टॉपिक सबसे पहले ले लो, उसके बाद आप नेक्स्ट टॉपिक ई शॉप का ले लो, चलो एन बी एफ सी हटा देते सबसे पहले, इसके बाद टॉपिक ले लेते हैं ई शॉप का, ठीक है। उसके बाद लिक्विडेशन का टॉपिक ले लो, उसके बाद <clears throat> आप बैंकिंग का टॉपिक ले लो, उसके बाद एम बी एफ सी का ले लो। तो ये पांच टॉपिक करने में अराउंड आठ बजे आप पढ़ने बैठे तो बारह से एक बज जाएंगे ये टॉपिक करने के अंदर। उसके बाद वन आवर का आपको ब्रेक लेना है या फिर नैप लेनी है, जो भी खाना पीना खाओगे वो करो। फिर अराउंड टू पी एम आप पढ़ते हैं बैठने वाले हैं। देन सबसे पहले आप जो टॉपिक पिक करेंगे अपनी सेकंड शिफ्ट में, ठीक है, दो बजे से। उसके बाद आप पार्टनरशिप का टॉपिक सबसे पहले पिक करने वाले हैं, partnership is the important topic. और उसके बाद इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन और अमलगमेशन का टॉपिक आप करेंगे। ये करने में अराउंड दो बजे आप पढ़ने बैठे थे, आपके शाम के पाँच से छः बज चुके होंगे, ठीक है। अब लास्ट एक बार ब्रेक और लो, थोड़ा सा रिलैक्स करो, सात बजे दोबारा से पढ़ने बैठने हैं। और सात बजे जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दिस इज़ कंसोलिडेटेड अकाउंट. अब कंसोलिडेटेड अकाउंट करने तक मान लो आपके नौ से दस बज जाएंगे। अब मैं लिटरली बोल रहा हूँ, अब आपको नींद नहीं आएगी क्योंकि एग्जाम में आपका अगले दिन। अब आपको क्या करना है, आरटीपी और एमटीपी ये सबसे पहले सॉल्व करना है, ठीक है। और मजदूर जो है अपने हाथों हाथ मेरे साथ सॉल्व कर लेनी है, बस ये कर लो। लिटरली मैं बोल रहा हूँ पेपर बहुत अच्छा जाएगा। एग्जाम वाले दिन अगेन, एग्जाम वाले दिन मैं अगेन कहूँगा मजदूलिस करो, और सबसे पहले क्या करोगे, एएस करो। एएस के बाद मजदूलिस कर लिया, एएस कर लिया, आरटीपी एमटीपी कर लिया। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको सबसे पहले देख के जाने एग्जाम वाले दिन, this is your ESOP topic, buyback topic, ठीक है, आपका लिक्विडेशन का topic, banking and MCFC का टॉपिक, ये आपका ए लिस्ट में, ठीक है। और एग्जाम पेपर में भी सबसे पहले आप यही अटेम्प्ट करने वाले हो, ठीक है। इससे क्या हो गया, ए एस से अराउंड ट्वेंटी मार्क्स हो गए, इन जो टॉपिक मैंने अभी हाईलाइट किए इससे ट्वेंटी मार्क्स हो गए, फोर्टी मार्क्स तो ये सिक्योर हो गए। अब जो नेक्स्ट सेटिंग होगी हमारी, वो मैं ये नहीं कह रहा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये वो क्वेश्चन है जो सोलह मार्क्स के होते हैं और सोलह मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम टाइम में कम टाइम में कर पाना दिक्कत वाली बात होती है। ये भी पेपर में ईजी आएगा, इंटरनल कंस्ट्रक्शन या अमलगमेशन क्वेश्चन ईजी आएगा, टफ नहीं आएगा, लेकिन प्रायोरिटी बी में रखने का मतलब है कि पहले आप ये टॉपिक करोगे, टाइम बच गया तो इसको करना, ठीक है, क्योंकि ये लेंथी टॉपिक है, जल्दी रिवाइज नहीं होते, इसलिए मैं कह रहा हूँ। इसके बाद आपने ये कर लिया, देन आपका पार्टनरशिप, अब क्या आपका बच गया कंसोलिडेशन, ठीक है। तो लास्ट डे वाली ट्रिक बता रहा हूँ, ऐसे रिवाइज करना, टाइम मिल गया तो पूरा रिवाइज करना, टाइम नहीं मिला तो इस सीक्वेंस में रिवाइज करना, ताकि मैक्सिमम जितना हो सके हमारा सिलेबस रिवाइज हो जाए। सबसे पहले एएस से आपको स्टार्ट करना है। और एक लास्ट क्वेश्चन रह गया कि सर मजदूर लिस्ट कहाँ मिलेगी, तो मजदूर लिस्ट जो है आपके टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाइए, लिंक पे क्लिक कीजिए और स्टार्ट कीजिए पढ़ना। एक लास्ट चीज़ मुझे आपसे बोलनी है, अगर आपके दिल में एक परसेंट भी रिस्पेक्ट है मम्मी या पापा की, ठीक है, मैं मम्मी पापा की कसम नहीं देने जा रहा, उनकी रिस्पेक्ट के लिए पढ़ना, और जब तक जो मैंने टारगेट दिया है वो कंप्लीट ना हो जाए तब तक उठना मत।
दिल से बोलना, माँ इस बार का अटेम्प्ट तेरे लिए, पापा इस बार का अटेम्प्ट तेरे लिए। अब अगर इच्छा हो अपनी मम्मी और पापा की रिस्पेक्ट में तो कमेंट बॉक्स में जाके लिखो। अब रिस्पेक्ट हो तो, मैं कंपलसरी नहीं बोल रहा, हैशटैग सी ए रिजल्ट हमारा है। इस बार का नारा सी ए रिजल्ट हमारा। जैसे जैसे टारगेट हो जाए, चैप्टर होते जाए, मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज करते जाइएगा। व्हाट्सअप नंबर इज़ 9354719404। अपना ख्याल रखिएगा और ऑडिट की, एस एस एम की, एफ एम ई की टेंशन मत लीजिएगा। ऑडिट के अंदर, एस एम के अंदर मैं आपको ऑडियो क्लिप्स दूंगा रिवीजन के लिए, so don't worry about anything, just do your karma for this moment. Okay, thank you and God bless you.